हेलो गाइस वेलकम बैक सागर एक केस आएगी जैसे कि आपको पता है मैंने रिसेंटली हीरो नाइन ले लिया था गोप्रो सो मैंने यह लोकल वेंडर से लिया हुआ पर स्क्रीन गार्ट एवलेबल नहीं था तो मैंने एमजोन से मंगाया था यह फाइनली आज यह मेरे पास उनच आगया है चलिए देखते हैं अभी रिसेंटली आया है तो पैकेट देखते हैं कैसा है पैकेट स्टु पैकेट है और पैकेट में क्या-क्या कंटेनर चलिए देखते हैं कि सुबार इसका पैकेट को दिखे आप दोका मत खा जाएगा मैं भी दोका खागी आखा मैं समझा तक कोई फोन का स्क्रीन गाड़ आ गया लेकिन नहीं भाई यह गोप्रो का ही स्क्रीन गाड़ आया है तो गाईस से लिए अब देखते बॉक्स के साथ हमें क्या-क्या मिलता है तो फर्स्ट हमको मिला है यह गाइस टीकर्स और डॉस्ट रिमोवर और यह वेट वैप्स और ड्राइव एप्स है जो स्क्रीन साफ करने में हमारे हैल करेंगे यह सब तीन-तीन कॉंटेटी में हैं देखें तीन-तीन क्यूंकि हम लोग वाद स्क्रीन हैं यहां पर यह सब को रख देते हैं अभी साइट पहर को और बढ़ते हैं हमारे में स्क्रीनगाट की तरह जैसे आप देख सकते हो यह मेरा में स्क्रीन गार्ड है जो पीछे की तरह रखता है की काफी अच्छे तरह से यह हैं पीछे की तरह साइज पर फेक्लिव लिएट अठीक टॉड़ा द कि गेना पर्फिक्त आइज के दिच काफी मजाद है काफी सेटिस्पाइग है पहले हम लोग क्या यूज करेंगे यह डस्ट अब्जॉबर यह अगर आपका स्क्रीन पर ज़्यादा दस्ट है तो ही यूज किजिएगा बनना नहीं किजिएगा क्योंकि मैंना है मुझे ज़्यादा करने का दोड़त नहीं तो मैं इसको अवट कर रहा हूं तो अभी है next product, next product पर हमें packet पर क्या आया था, यह dry wrap और wet wrap, यह भी तीन quantity पर आया है, यह भी तीन screen गाड़ है, चलो इसको खोलते हैं, पहले wet wrap लेते हैं, यह खोल लेते हैं, खोलने के बाद इसको अच्छी तरह से साप कर लेंगे, कुछ इस तरह, चलो फ्रेंड, अब यह dry wrap का ट्रेंड है, इसको खोल के अच्छी तरह से screen को साप कर लेंगे, तो अभी देख लेते हैं, next process, next process पर क्या है, हम लोग के पास, हम लोग के पास है, यह guide stickers, यह guide stickers क्या काम आ की तरफ face होगा, मतलब आपकी screen की तरफ face होगा, और इस तरह से आप पहले place कर लीजेगा, उसको, और guide stickers को कुछ इस तरह से चिपकाना है, अच्छी तरह से, देखिए, इस तरह से मैंने चिपका दिया, ताकि perfectly fit हो, guide stickers यह काम लगता है, अब एक बाद फिर से, मैं एक बाद So guys, अभी आपको क्या करना है, अभी आपको इस तरह से निकालना है, देखिए, जैसे कि मैं निकाल रहा हूँ, इस तरह से निकाल के, अपने जगा पर रखे, ज़्यादा जोर मत दीजिएगा, मैंने थोड़ा ज़्यादा जोर दे दिया था, तो क्या होगा, तो पीछे का guide sticker में निकल गया है, तब भी लेकिन screen एदम perfectly fit हो गया, जैसे कि screen जैसे आप रखो गया, तो हलका प्रेस कर दे जाएगा, तो automatically वहाँ पे लग जाएगा, देखिए, अब कितनी अच्छी तरह से लग गया है, screen एदम perfectly, so friends, आपको same process से बाकी के दो screen को भी लगाना है, मैं इस part को escape कर रहा हूँ, क्यूंकि video काफी ज़्यादा लंबा हो रहा है, और मैं नहीं चाहता हूँ कि आप board हो, तो मिलते हैं थोड़ी देर पे, अब, आपको वीडियो अच्छा लगा, तो subscribe करके ज़रूर जाहिएगा, और guys, मेरे चैनल पे जल्दी ही motoblogging का setup का वीडियो आने वाला है, so keep watching, thank you.